Hello everyone, welcome to information host. आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे आप कैसे Dlink के राउटर का Wirelessly कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं। तो यहाँ हमारे पास है एक Dlink का राउटर जिसका मॉडल नंबर है DIR816, जिसका Wirelessly कॉन्फ़िगरेशन कैसे किया जाता है ये सारे Setup मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ। तो चलें बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट जरूर करें ताकि ऐसे इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो हम आप सभी तक हमेशा लाते रहें। तो चलें मैं आपको ले चलता हूँ लैपटॉप के स्क्रीन पर और वहाँ इसके सारे Setup बताता हूँ।
तो यह हमारा राउटर जिसको हमने लैपटॉप से कनेक्ट कर दिया है थ्रू लैन केबल। जब भी आप राउटर को कॉन्फ़िगरेशन करें, जो लैन केबल है वो लैन पोर्ट पे कनेक्ट होना चाहिए। ओके,
तो यहाँ अभी हम राउटर का कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। तो राउटर का कॉन्फ़िगरेशन करने से पहले अगर आपका लैपटॉप किसी वाईफाई से कनेक्टेड है तो उसे आपको ऑफ कर देना है, ठीक है ना। यहाँ पर हमारा वाईफाई ऑफ हो गया। तो राउटर का आईपी एड्रेस जानने के लिए सिंपली आपको पता होगा यहाँ जो इंटरनेट आइकॉन है इस पर आपको राइट क्लिक करना है और इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ आपके पास एक पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ आपको प्रॉपर्टीज पर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे अभी यहाँ पे क्लिक करेंगे यहाँ आपके राउटर का जो भी आईपी एड्रेस रहेगा वो आपको यहाँ पे शो करेगा। तो सिंपली इसे हम यहाँ पे कट कर लेते हैं और हमारे आईपी एड्रेस को क्रोम ब्राउजर पे यहाँ पे टाइप कर लेंगे। तो हमारे राउटर का जो आईपी एड्रेस है one ninety two dot one sixty eight dot zero dot one और इसे हम एंटर कर लेते हैं, ठीक है ना। जैसे एंटर करेंगे आप अभी देखेंगे हमारे जो राउटर का पेज है वो यहाँ पे आ जाएगा। आप देख सकते हैं हमारा जो राउटर है वो लैपटॉप से कनेक्टेड है मगर यहाँ इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है, ठीक है ना। यहाँ जो कनेक्शन टाइप है यहाँ आपको इसका Setup नहीं मिलेगा। तो यहाँ आपको सबसे पहले क्या करना है, जो भी पासवर्ड आप रखना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है, ठीक है ना। पासवर्ड यहाँ पर आपको देने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको सेव चेंजेस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर सेव चेंजेस पर क्लिक करेंगे ये सेव हो जाएगा। तो यहाँ आपको पूछेगा एडमिन पासवर्ड, ठीक है ना। तो एडमिन पासवर्ड जो भी आपका रहेगा वो आपको टाइप कर देना है और लॉगिन पर आपको क्लिक कर देना है। अभी हम यहाँ पर वायरलेस Setup करेंगे, ठीक है ना। सिंपली आपको यहाँ पर वायरलेस पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ वायरलेस रिपीटर पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद जैसे यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाएगा, ये आपका अगर टिक नहीं रहेगा तो इसे यहाँ पे टिक करना है, ठीक है ना। टिक करने के बाद सर्वे साइट पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। साइट सर्वे पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद ये थोड़ा सा टाइम लेगा। यहाँ आपको जो भी वाईफाई का नेटवर्क आपके पास रहेगा या फिर जो भी आपके न, आपका वाईफाई का नेटवर्क रहेगा यहाँ आपको शो कर लेगा। और आप ये देख सकते हैं यहाँ पर जितने भी वाईफाई का नेटवर्क है यहाँ हमें शो कर दिया। तो सिंपली जो रूम डबल वन जीरो सिक्स है इससे हम कनेक्ट करेंगे, ठीक है ना। सो सिंपली यहाँ पर हमको टिक करना है। टिक करने के बाद यहाँ नेक्स्ट पर हमको क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे यहाँ आपको पासवर्ड पूछेगा, वो पासवर्ड आपको देना है जो आपके राउटर का यानी कि मेन राउटर का, जिस राउटर से आप कनेक्ट करना चाहते हैं उस राउटर का पासवर्ड आपको यहाँ पे देना है। मैं यहाँ पे इस पासवर्ड को दे देता हूँ और नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे हमारा जो राउटर है, अब ये देख सकते हैं हमारे जो राउटर का आईपी एड्रेस है। अब जब भी राउटर को कॉन्फ़िगरेशन करते हैं ना Wirelessly, तो दोनों राउटर का जो आईपी एड्रेस है वो डिफरेंट होना चाहिए, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे फिनिश पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही फिनिश पर क्लिक करूंगा हमारा जो राउटर है ओके वो कनेक्टेड हो चुका है Wirelessly, ठीक है। जैसे हमने फिनिश किया हमारा जो राउटर है वो कम्प्लीटली अभी कॉन्फ़िगरेशन हो चुका है। तो राउटर कनेक्ट करने के लिए आपको राउटर को एक बार रीस्टार्ट करना है, ऑन या ऑफ करना है उसके बटन को, आपका जो राउटर है वो रेडी हो जाएगा। ओके, उसके बाद आप उस पर इंटरनेट एक्सेस कर पाएंगे। तो यहाँ हम देख सकते हैं जैसे हमने राउटर को रीस्टार्ट किया हमारा जो यहाँ पे कनेक्शन है ये यहाँ पे आ चुका है। ओके, तो सिंपली इस पर ब्राउजिंग करके मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है ना। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो राउटर है ये चल रहा है। ओके, यहाँ इंटरनेट एक्सेस हो रहा है, ठीक है ना। तो सिंपली मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, आप ये देख सकते हैं यहाँ जो है हमारा जो इंटरनेट है यहाँ पे एक्सेस हो रहा है, ठीक है ना। तो इस तरीके का Setup करके आप अपने राउटर को Wirelessly कनेक्ट कर सकते हैं। ओके,
तो फ्रेंड आशा करता हूँ ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर आपको जानना है कि tp link के राउटर का वायरलेस कॉन्फ़िगरेशन कैसे किया जाता है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा, वहां आप क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। अगर आपको जानना है कि मल्टीपल राउटर कैसे कनेक्ट किया जाता है तो यहाँ आई बटन पर उसका लिंक मिल जाएगा आपको, वहाँ क्लिक करके उस वीडियो को आप देख सकते हैं।